नमस्कार अपने यूटूब चानाल मैं इटन राश्परी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ थमने से देखके आपको पता चल गया होगा कि आज किस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं जी हाँ आज हम बात करेंगे एसेसी फियर चसल 2019 एक् कि आज किस वीडियो में हम लोग किंगे डाउट्स को क्लियर करने वाले सबसे पहला और मोस्त इंपॉर्टन डाउट यह है कि अब इस कंडिशन में हर एक बच्चा जिसने टीर टू एक्जाम दिया है वह कंफ्यूज है क्योंकि टीर टू क्या होता है कि जैसे टीर वन एक् सब्सक्राइब कर सकते हैं कि यार मेरे इसके अप्रॉक्स मार्क्स आ जाएंगे लेकिन जब डिस्क्रिप्टिव एक्जाम होता है बहां पे जो नंबर से वह आपके हाथ में नहीं है आपने कितना भी अच्छा लिखाओ वह कॉन्फिदेंस आपके नहीं आपाता है कि यार अच्छा लिखाओ हरे इस्टुडेंट आप ही कंफ्यूज नहीं है लगबग हरे कि इस्टुडेंट चाहें वह कितना भी बिलेंट हो और चाहें वह कितना ही मलब उसने पेका लिखाओ दोलों की सिच्छिएसन एक जैसी होती है क्योंकि कुछ कुछ कंफर्म नहीं कह सकते क कि कितने मांक्स आएंगे तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे मांक्रों कोशन यह बनता है कि टाइपिंग जो है उसकी प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए लेकिए टाउट इस वज़े से आ रहा है कि टीर कुका एक्जाम पता नहीं मांक्स कैसे आएंगे तो उसके हिसाब से बच्चे कंफ्यूजर की टाइपिंग करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए और यह भी बात सही है कि रिजर्ट आने के बाद टाइपिंग के लिए आपको इतना टाइम नहीं मिलता है तो अगर आपका रिजर्ट आ गया तो फिर उतने टाइम में आप टाइपिंग नहीं कर पाएंगे यह भी एक हकीकत है तो इस सिच्वेशन में आपको क्या करना चाहिए उसका मैं सल्यूशन यहां पर बताने वाला हूं उसके अलावा बताऊंगा कि रिजर्ट आपको कब तक आएगा और रिजर्ट आने के बाद टाइपिंग जो है व जो राइट इंफर्मेशन जो राइट कंटेंट है वो आप लोगों तक डिलीवर किया जा सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हैं इसी डाउट पर बात कर लेते हैं कि टाइपिंग किसको करनी चाहिए और किसको नहीं करनी चाहिए देखिए हर एक इंसान के अंदर एक होईस होती है कि उसे नौकरी पानी है और टीर टू में अब जब आप आपका स्कोर आएगा आएगा तब पता चलेगा कि आपके मार्स कितने बने आप टाइपिंग को देने जाएंगे यहां पर सबसे बड़ा कोशन यह उटता है कि टाइपिंग की प्रैक्टिस किसको करने चाहिए देखिए मेरे इसाब से तो सभी को करने चाहिए लेकिन अगर आप टीर टू के बारे में बहुत ज़्यादा कॉन्फिदेंस नहीं है तो आज मैं आपको क्लेर कट बताने वाला हूं कि कि इन इस्वेंट को अभी से टाइपिंग के लिए सजग हो जाना बाखी मेरी तुरह यह है कि सभी को टाइपिंग की प्रेक्टिस अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए जो होगा अच्छा होगा तो आप देख लेना ज्यादा कंडिडेट यहां पे बाहर नहीं होगे पता चला है कि 37,000 प्लस कंडिडेट ने जो है अपियर हुए हैं एक्ज कंडिडेट बाहर होंगे या नहीं कि हम कह सकते हैं कि जो रिजर्ट है वो आपका 90 परसेंट आएगा तो मेरे इसाब से तो सभी को टाइपिंग की प्रेक्टिस करने की उस पर हम बात करने वाले देखें जिन बच्छों के मार्स जो भी आपकी कटाफ गई है जैसे कि आपक कि गई है उसे दसदन अपने अगर आ रहे हैं अगर दसदन अपर आप उपर लेकि आ हो कटाफ से तो आपका टीर टू अग्जाम गए जैसा भी गया हो क्योंकि टीर टू के इसाम में आपको नंबर जो है इस बार कमन नंबर मिलें क्योंकि स्वार्थ कुछा गया तो फैल आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस अभी से स्टार्ट करते हैं यह वी बिल्कु सरी बात वह एक बात मैं आपको संधाना चाहता हो जैसे आप का एक्जाम है निकालते हैट तो एक्जाम में जिसे मैस आती है तो मैस कि आप कहीं से भी पढ़ते हैं आप तहीं से भी अगईए चाहिए बहुत सवायो हैं तो यहीं मेरे जो exam pattern है जो previous year जिस तरीके से पैसे जाए हैं उनको अगर आप practice नहीं करेंगे तो same to same आप उस तरीके से उसे relate कर सकते हैं कि कितना बड़ा effect पड़ेगा तो इसी बात को आप अपनी tapping से भी relate करेंगे कि आपको exam based जो टैपिंग के पैसे हैं जो previous year पैसे हैं उनको चलूर तो अगर आप previous year पैसे और जो exam में जिस तरीके के आपके पैसे आते हैं उस तरीके के अगर आप पैसे की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आपके लिए मैंने complete material बना दिया जिसमें आपको 32 जो previous year के टैपिंग के पैसे हैं वो मिलेंगे और इसके अलावा आपको किस तरीके आपको कहीं नहीं मिलेंगे बहुत ज्यादा इसमें महिनद लगी है और इस content को मैंने बाकायरा दो तीन बार चेक दिया है तो बिल्कुल errorless content है तो 32 आपको जो previous year टैपिंग के पैसे हैं वो मिलेंगे जो की SSC CHSL में अभी तक पूछे गया है उसके अलावा जो exam बेस्ट ज जो टैपिंग के सेट है वो भी है उसके अलावा जो state level के exam में टैपिंग करा जाता है वो भी इसमें यहां पर मैंने दिये हुए है तो टोटल यह 60 प्लस 32 आपके 92 आपको पैसे मिलेंगे उसके अलावा आपको complete video lecture जो important videos है कि आपको टैपिंग कैसे करनी है तो यह सारी आपको videos भी मिलेंगी और complete यहां पर guidance मिलेगा इतना मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि इस content से आपको 100% benefit मिलेगा तो सबसे पहला जो question है उसका answer आपको मिल गया होगा कि किसको टैपिंग करनी चाहिए और किसको बेट करना चाहिए फिलाल मेरे हिसाब से मैं तो राय होगा कि स अगभग सभी को मुका मिलेगा टैपिंग करनेगा तो अभी अभी से करना स्टार्ट कर जाती है तो चालिस-पचास की स्पीर बनाके जाए और जितना भी मतलब अभी से पुरा जीजान लगावीजे ताकि आपको डाउट ना हो क्योंकि सीट अगर आपको लेनी है तो टीर अब हम बात कर लेते हैं अगले कोश्टन के बारे में कि तीर टू का आपका रिजर्ट कब तक आएगा तो टीर तू के बारे में डेटेल में भी आपको बताया है यहां भी बता देता हूँ कि अभी तक जो एकिहास है जहें 2015 का हो 2016 का हो 2017 का 2017 में तो काफी लंबा किचाता 2018 तो एबरेज अगर टाइम डिरेशन निकाला जाए तीन से साथे तीन मेने आपके लगते हैं रिजर्ट आने में तो चौदा परवरी को आपका एक्जाम होगा था तो वहीं हम उम्मीद कर सकते हैं कि मैं के लास्ट में आएगा या जून के फर्स्ट वीक में आपका टियर्ट मिनिममम टीज दिन और मैंग्जिम आपको 40 दिन मिलेंगे इतना ही टाइम आपको मिलने वाला है तो आपका टाइपिंग है अगर जून में माले दिक न random का आनौंस मिलेंग तो जुलाई में आपका टाइपिंग को जाएगा तो आपके पास अब ज्यादा टाइम नहीं बचा हुआ है आप किसी भी चीज का बिट किये हुए आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिए यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा यह बड़े भाई होने के नाते में आपको एक सलाह देना हूं कि आप टाइपिंग सब्सक्राइब नहीं जाएगी अभी माल लेटरी टीर 2 का रिजर्ट आने के बाद आपका माल लेटरी टीर 2 में अच्छा माक्स आगया तो तो आपको टाइपिंग देने को मिलेगा और अगर आपने प्रेक्टिस नहीं कियोगी तो आपकी जो चीजें है वो हाथ से निकल तो किस्मत के बरोसे मत रहिए अभी से अगर मेरी राय आपको माननी है तो मैं आपको सला देता हूं कि अभी से टाइपिंग करना है स्टार्ट कर देजिए और अच्छे तरीके से करें सीरसी टाइपिंग करिए क्योंकि अब आपके पास टाइम ज्यादा नहीं बच्छा ज्यादा स्यादा टाइपिंग जो है वह आप आफ लाइन करिए पेपर पो देखके टाइपिंग करिए और 99 परसेंट चांस इस बार यह है कि आपका जो टाइपिंग है वो रिजनल हैड आफिस में होगा और जिस तरीके से आपका पुराने पैटर्ण पर जो आपको हाल प पर्चेश किया है तो आप इससे पर्चेश कर लेजे इससे आपको बहुत लिएदा है कैसे आप इस कंटेंट को ले सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना है 63071856-9963071856-99 इस नंबर पर आपको बाट सब्सक्राइब करना है आपको पोर्स के रिगार्डिंग सारी इंफ पर आप नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और इस बीलियो को जादा से जादा से जादा से शेर करिए ताकि एक जो राइट इंफार्मेशन है वो लगभख सभी शोयन तक पहुंच सके ताकि जादा से बच्चों को इसका बेनुफिट हो सकते थैंक्यू युल माली को wrapping वbnत ह सकते बादा को इसके बिलियोन घसके मालाई से खए हो झादा से जादा दोलो पहा है टके भादा से ताकिन, को पहाँ जादा से छोड़न我 शीक जादा से जादा से जा भी करियोछ इस पादाना से माला अदा एक जा फो शीक आपना से इदके मेशन